आप सभी को नमस्कार। शिक्षित बनो, संघर्ष करो और आगे बढ़ो, इस नारे के साथ भारत के युवा को प्रोत्साहित करने वाले डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की जयंती पर उनको शत शत नमन और सभी को उसकी बधाई। इस उपलक्ष्य में उनके बारे में हमें और गहराई से समझाने के लिए हमारे मध्य प्रोफेसर देवराज जी उपस्थित हैं। आप दलित चिंतक हैं और साथ में DU में प्रोफेसर भी हैं राजनीतिक शास्त्र के। भाई साहब, तो आप थोड़ा सा हमें समझाइए, बताइए कि बचपन की ऐसी क्या अस्पृश्यताएं थी उनके जीवन में, या बाबा साहब को बाबा साहब अम-, अंबेडकर बनाने वाले कैसे, कैसे बने वो अंबेडकर, और क्या घटनाएं घटी कि एक सामान्य सा बालक इतना बड़ा व्यक्तित्व लेके देश को लीड करता गया।
देखिए, इतिहास में जानना बहुत ज़रूरी होता है। कोई भी व्यक्ति जब अपने विचार देता है, समाज में जो काम करता है, उस वातावरण का प्रभाव उसके ऊपर होता है जिसमें वो रहता है, बढ़ता है, पलता है और आगे बढ़ता है।
जी।
बाबा साहब जिस समय पैदा हुए 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में, जब मऊ छावनी में उनका जन्म हुआ, उस समय उनके जो पिता थे वो आर्मी में थे और उस समय उनकी कंडीशन अच्छी थी उनके, ए, ए, तो उस समय, लेकिन उसके कुछ स-, कुछ साल बाद ही, दो साल बाद ही आ, उनके जो पिता थे वो रिटायर्ड हो गए। और वो जब रिटायर्ड हो गए तो छावनी में उस समय समय भी ज़्यादा नहीं है और उनका बचपन में जब दो तीन साल के हुए तब उनकी मदर भी एक्सपायर हो गई। तो वो सबसे लास्ट, यानी बाबा साहब के चौदह रत्नों में उनका नाम गिना जाता था कि वो चौदहवां उनका बच्चा था, बाबा साहब चौदहवें नंबर पर आ रहे थे, इसलिए चौदहवां रत्न उनको कहा जाता है। तो बाबा साहब की जब शिक्षा दीक्षा के एनवायरनमेंट जब हुआ तो उसमें हम बाबा साहब पर जो प्रभाव पड़ा है उनके जो विचारों का, क्योंकि उनके पिता, मैंने ये कहा कि जो एनवायरनमेंट होता है उसका उसके ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव होता है। तो बाबा साहब पर तीन जो महापुरुष हैं उनके बहुत प्रभाव हैं जो भारतीय हैं। गौतम बुद्ध, जिसको, जिनको वो अपना प्रथम गुरु मानते हैं और वहाँ से वो कहते हैं कि मैंने जो समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्वता का विचार है गौतम बुद्ध से लिया है, मैं फ्रेंच रिवॉल्यूशन से नहीं लिया हूँ। दूसरा वो अपना गुरु मानते हैं कबीर दास को मध्यकाल में। तो वहाँ क्योंकि उनके पिताजी कबीर पंथी थे तो उनसे उनके पिताजी एक जो गवर्नमेंट स्कूल था आर्मी का, उसमें टीचर थे, वहाँ से वो कबीरपंथी होने के उनके कबीर के विचारों को उन्होंने जाना। तीसरा जो महापुरुष हैं उनके जो विचारों से वो प्रभावित हैं वो हैं ज्योतिबा फुले।
और ज्योतिबा फुले से उन्होंने जो विचार लिया वो है शिक्षा का। बाबा साहब सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण किसको किसको देते? शिक्षा, शिक्षित बनो।
शिक्षा, बिल्कुल, बिल्कुल, जी।
तो शिक्षित क्यों बनो?
हम्म।
उस समय और महात्मा फुले को अपना तीसरा गुरु मानते हैं। और महात्मा जब महात्मा फुले ने कहा शिक्षा के महत्व को समझाया कि किस तरह से शिक्षा महत्वपूर्ण है हमारे लिए, तो उन्होंने कहा विद्या बिना मति गई, मति बिना गति गई, गति बिना वित्त रुका, वित्त बिना दरिद्र बना।
जी। हम्म। अच्छा। अरे!
तो सारी जो समस्या है वो शिक्षित न होने से है।
बिल्कुल। बिल्कुल, हम्म।
तो अगर शिक्षा का जो महत्व, बाबा साहब ने जो शिक्षा का महत्व को जो जाना, वो उसके पीछे ज्योतिबा फुले का बहुत महत्वपूर्ण योगदान।
बहुत बड़े योग।
जहाँ तक आपने बाबा साहब के जीवन की जो बात की, कैसे बाबा साहब आगे बढ़े, कैसे बाबा साहब महामानव की तरफ बढ़े, तो शुरुआत कंडीशन जब दो तीन साल का बच्चा है, बदर नहीं है, घर की हालत ज़्यादा अच्छी नहीं है, पिताजी रिटायर्ड हो गए हैं तो इनकम भी नहीं है, तो उस कंडीशन में वो कैसे घर में रहेंगे, कैसे पढ़ेंगे।
हम्म।
तो उसका उस समय जो टीचर थे उनके आम्बेडकर, आम्बेडकर, तो उन्होंने उनकी बहुत मदद की शुरुआती बेसिक प्रारंभ में, जबकि डिस्क्रिमिनेशन होता था क्लास में, लेकिन वो उनको सपोर्ट करते थे।
हम्म।
तो उस बच्चे को, कोई बच्चा है उसको कोई सपोर्ट मिल जाता है तो वो आगे बढ़ने का हौसला बुलंद होता है। तो उन्होंने उनका नाम दिया और इसी वजह से बाबा साहब ने अपने नाम के पीछे आम्बेडकर भी नाम जोड़ा है।
अंबेडकर।
दूसरे एक और समाज सुधारक और टीचर थे, उनके हाई स्कूल में जब वो गए तो उनका फैसिलिटेशन किया गया, उनका सम्मान किया गया।
हम्म।
और सम्मान में काका केलुस्कर हैं जो उस समय के सामाजिक काम भी कर रहे थे, तो उन्होंने एक हस्तलिखित बुद्ध चरित्र की पुस्तक उनको दी और उसमें उन्होंने उनकी जो है स्कूल एजुकेशन के लिए भी उन्होंने स्कॉलरशिप के लिए बड़ौदा के महाराज गायकवाड़ से बातचीत की और वहाँ से उनकी स्कूल कॉलेज की जो स्कॉलरशिप थी twenty five rupee per month, तो वो उनकी स्कॉलरशिप के लिए भी व्यवस्था कराई जो अनकंडीशन है।
अच्छा।
फिर वो एलिफेंट कॉलेज बॉम्बे आए और वहाँ फिर उन्होंने स्टडी की।
हम्म।
उसके साथ ही फिर उसी में वो विदेश चले गए और क्योंकि जो स्कॉलरशिप जो मिली थी उन्हें वहाँ पर उस समय, तो उसके ग्रेजुएशन के बाद बड़ौदा रियासत में काम करने के लिए, जॉब के लिए गए। वहाँ वो कुछ समय रहे। उसी दौरान उनके पिताजी का देहांत हो गया और फिर उन्हें लौटना पड़ा। तो वो ज़्यादा समय नहीं था वहाँ उनके साथ जो ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं रहा। लेकिन बाबा साहब को जो बाबा साहब बनने में ये जो समाज का जो वातावरण था, उनके जो गुरु थे, उनके जो इन्वायरमेंट था, उनके जो टीचर थे, काका केलुस्कर थे, गायकवाड़ महाराजा गायकवाड़ थे, इन सभी ने बहुत बड़ा योगदान दिया बाबा साहब जो बाबा साहब बने।
हम्म।
आपकी बातें सुन के भाई साहब ऐसा मुझे अब लग रहा है कि जब भी कोई हीरा हीरा बनता है वो कई हाथों से गुजर के निकलता है। ऐसे ही उनको इतना महान इतना महान व्यक्तित्व खड़ा करने के लिए बहुत लोग लगे उनके पीछे। ये कभी भी आइसोलेशन में कोई नहीं बनता, कई हाथ लगते हैं उनके पीछे।
नहीं, ये बस निश्चित है क्योंकि बाबा साहब अकेले अगर उस वातावरण में छोड़ दिए जाते तो वो नहीं बढ़ सकते थे, अगर समाज के लोग उनके साथ नहीं होते।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
और बाबा साहब ने कहा है कभी भी, जो आज जिस बात को कहते हैं, बाबा साहब ने कहा है कि I am not against the Brahmin, I am against the Brahminism.
hmm.
मैं ब्राह्मणवाद के खिलाफ हूँ, ब्राह्मण के नहीं हूँ।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। ब्राह्मणों के खिलाफ में, बिल्कुल।
तो इसलिए बाबा साहब ने कहा है, तो सभी लोग हैं, बाबा साहब किसी को इस तरह से नहीं देख रहे हैं।
हम्म।
जी
भाई साहब, जब भी बाबा साहब की बात आती है पूना पैक्ट का नाम जरूर आता है। ऑल्दो आज के परिप्रेक्ष्य में देखें हम तो ऐसे नैरेटिव्स चलते हैं कि बाबा साहब एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के या सिर्फ दलितों के हक की बात करते हैं, परंतु जब हम पूना पैक्ट की बात करते हैं तो वो एक ऐसी ऐसी सभा रही जहां उन्होंने हिंदू समाज इन जनरल को इकट्ठा करने के लिए काम करा। तो उस पर थोड़ा आप बताइए।
देखिए, ये बात निश्चित है कि बाबा साहब शुरुआत से जो काम कर रहे थे, कालाराम टेम्पल यात्रा, मंदिर प्रवेश, तालाब का पानी के जो ये सामाजिक सुधार के काम थे, जाति आधार पर जो भेदभाव थे, अनटचेबिलिटी, अस्पृश्यता के आधार पर जो विषमताएं थी, उनके खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे।
हम्म। जी।
और उसी को देखते हुए बाबा साहब को लग रहा था कि सभी सोसाइटी को इस तरह से अलग-अलग रिप्रेजेंटेशन मिल गया है, वो अलग-अलग काम कर रहे हैं, तो उन्होंने भी अपनी मांग प्रारंभ कर दी थी, separate electorate for the untouchable. ठीक है, तो इसीलिए वो first round table conference, second और थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में रहे। कांग्रेस वहाँ नहीं थी, लेकिन महात्मा गांधी जी दूसरी जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी और third round table conference Congress के लोग रहे और उन्होंने इसका पुरजोर विरोध किया कि सेपरेट इलेक्टोरेट अनटचेबल्स को नहीं दिया जा सकता है, तो ये नहीं है। तो एक तो प्रश्न ये है कि क्यों नहीं दिया जा सकता। अंबेडकर के आर्ग्यूमेंट थे कि मुस्लिम को दे दिया, सिख को दे दिया, क्रिश्चियन को दे दिया, अलग अलग उनका पहले दे चुके हैं, तो फिर डिप्राइव सेक्शन को क्यों नहीं दे रहा है, ये उनका था।
करेक्ट, बिल्कुल।
लेकिन यहाँ पर बड़ी बात, और ब्रिटिशर ब्रिटिश सर अपनी जो पॉलिसी थी डिवाइड एंड रूल के तहत चल रहे थे, और 1932 में कम्युनल अवार्ड के तहत ब्रिटिशर ने सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया अनटचेबल्स के लिए। तो ये जो डिवाइड किया गया हिंदू को सेपरेट कम्युनल अवार्ड के द्वारा, हिंदू समाज को बांटने की कोशिश, बांट दिया किसने, ब्रिटिश ब्रिटिशर ने।
करेक्ट। बिल्कुल।
तो अब गांधी जी इस विचार से इस पर बहुत चिंतित हुए।
इस विचार से, और वो जेल में थे उस समय, नर्मदा जेल में, उन्होंने अनशन जारी कर दिया अनटू द डेथ, यानी वो हंगर स्ट्राइक पर बैठ गए।
हम्म।
और उस समय जब ये प्रेशर बना और बीच में बाबा साहब बाहर थे, तो बीच में इनके मीडिएटर थे पंडित मदन मोहन मालवीय जी, वो बाबा साहब के, के साथ और बीच में और महात्मा गांधी के बीच में ये कम्युनिकेशन कर रहे थे।
अच्छा। हम्म।
तो बाबा साहब इस बात के लिए राजी हुए। बाबा साहब, क्योंकि ये तीनों की अंडरस्टैंडिंग ये बनी कि इससे हिंदू समाज न बटे और उसी का कोई सॉल्यूशन हो, तो वो पूना पैक्ट उसी में जो जो कुछ इनको क्या कैसे विकास किया जा सकता है, कैसे डेवलपमेंट किया जा सकता है, उसके अंदर जब ये रिजर्वेशन की जो बात आ रही है, एससी की जो बात आई, तो ये शेड्यूल कास्ट का ये एग्रीमेंट हुआ और एक्ट 1935 में उसको प्रोविजन किया गया।
हम्म। जी।
और हाँ, और उससे फिर इस सेक्शन के लिए स्पेशल प्रिविलेज देनी प्रारंभ की गई।
गवर्नमेंट एक्ट ऑफ 1930।
लेकिन अनुसूचित जाति में कौन है, अनटचेबल को उसमें रखा गया और वो लोग थे जो हिंदू समाज के पार्ट थे। तो आज का वर्तमान में एक डिस्कोर्स चल रहा है कि जो कन्वर्टेड एसटी है, एससी है, उनको भी एस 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 सी का स्टेटस दिया जाए।
जी, ठीक।
ये अभी चल रहा है, वर्तमान में चल रहा है।
जी, जी।
लेकिन संविधान जब जब कम, जब पूना पैक्ट हो रहा है, एक्ट 1935 आ रहा है, केवल हिंदू समाज के लोग ही एससी में हैं।
हम्म।
तो अब इस्लाम या क्रिश्चियनिटी या इस्लाम के जो फॉलोअर है उनका कोई उसमें स्पेस नहीं था। ब्रिटिशर अगर देना चाहते तो दे सकते थे, नहीं दिया।
दे सकते थे, करेक्ट।
तो आज में करंट में एक प्रश्न उठता है कि इनको किया जाए ना किया जाए, तो वहाँ भी हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से हम देख सकते हैं कि वो अलाउ नहीं करेगा।
हम्म।
तो ये प्रश्न है, पूना पैक्ट में ये चीज़ें निकल के आई गई थी कि समाज के जो हिंदू समाज में जो डिप्राइव्ड सेक्शन रहा है, अनटचेबल जो रहा है, उसको अपलिफ्टमेंट किया जाएगा, उसमें सब सहमत हुए थे।
उसका अपलिफ्टमेंट। एक और जो बहुत ही बाबा साहब का बहुत एक यूनिक कैरेक्टर रहा है, उनकी पर्सनालिटी जो बहुत प्रभावित करते हैं कि वो हर चीज़ को लेके, अपने हर विचारों को लेके बहुत क्लियर कट थॉट प्रोसेस था उनका। वो कहीं ग्रे नहीं थे, आइदर इट इज ब्लैक और इट इज वाइट. ऐसे ही उनके विचार इस्लाम को लेकर भी थे और अल्पसंख्यकों के तुष्टिकरण के ऊपर भी उनके बहुत ही क्लियर कट विचार थे कि अपीजमेंट की पॉलिटिक्स होनी चाहिए कि सेटलमेंट की पॉलिटिक्स होनी चाहिए।
देखिए, इस विचार को थोड़ा सा मैं और एक्सप्लेन करूंगा कि बाबा साहब क्लियरिटी कब आती है किसी भी व्यक्ति के विचारों में, जब उसे नॉलेज हो।
जी। जी, बिल्कुल।
तो नॉलेज होगी तो Baba Saheb have a lot of knowledge, lot of a lot of subject, बहुत सारे विषयों का, बहुत सारी डिग्रियां हैं, इसलिए अमेरिका ने उनको कहा सिंबल ऑफ नॉलेज भी कहा है, ठीक है।
बिल्कुल।
तो बाबा साहब की जो समझने की जो शक्ति थी, अप्रोच थी किसी भी समस्या को, वो बहुत सारे एंगलों से थी, बहुत सारे अप्रोचेस से वो समझते थे और एक्सप्लेन करते थे, तो ये उनकी स्ट्रेटजी थी।
हम्म। जी।
लेकिन बाबा साहब ने अपने विचारों को तीन भागों में बांटा। अगर आप एकेडमिक बाबा साहब की बात कर रहे हैं कि विचारों में क्लियरिटी थी, उसके ऊपर आ रहा हूँ।
जी, जी, जी।
तो उसको उन्होंने कहा कि सबसे पहले तो जो आज की जो समस्या है कोई विषय है, सब्जेक्ट है, तो ये आई कहाँ से, इसका ऑरिजिन कहाँ से हुआ, वहाँ जाते हैं, ऑरिजिन ऑफ द हिस्ट्री.
जी। ओरिजिन कहाँ से? हम्म। हम्म।
दूसरा स्टेप है उनका करंट स्टेटस, इसका वर्तमान में स्थिति क्या है।
करेक्ट।
तीसरा स्टेप है उनका व्हाट इज इट सॉल्यूशन. तो तीसरा वो क्या दे रहे हैं हमें, सॉल्यूशन।
सॉल्यूशन।
तो ऐसा एक व्यक्ति है जो उस समय और आज भी उसके जो थॉट है कि वो समस्या के उसमें भी जा रहा है और जड़ में जा रहा है, उसका स्थिति बता रहा है और उसका सॉल्यूशन दे रहा है।
हम्म। जड़ तक जा रहा है। बिल्कुल। हम्म।
तो बाबा साहब किसी भी क्वेश्चन को आप उठाएं, चाहे वो जाति उठाएं या महिलाओं का उठाएं, राष्ट्रीय भाषा का उठाएं या कोई भी विषय हो, या राष्ट्रों के पुनर्निर्माण के बारे में बात करें या देश के पार्टीशन किसी किसी के भी बारे में बात करें, तो उसमें हम बाबा साहब के जो आप जो कह रहे हैं क्लियरिटी है, तो क्लियरिटी बाबा साहब उस लाइन पर चलते, ना एक इंच इधर जा रहे ना इंच, दोनों को एनालिटिकल है।
हम्म। करेक्ट, किसी भी विषय पर। हम्म। हम्म, हम्म।
तो उनकी जो अप्रोच है बिल्कुल एक अकेडमिशियन जो टू एक अकेडमिशियन होना चाहिए उसको लेके, जबकि वो पॉलिटिशियन थे, लेकिन उन्होंने एक उस लाइन पर चल के अपने विचार दिए।
पॉलिटिशियन,
और जहां तक आप बात कर रहे हैं कि तुष्टिकरण की जो पॉलिटिक्स है, बाबा साहब कभी इस तुष्टिकरण की राजनीति के पक्ष में नहीं थे।
जी। नहीं।
जब देश का पार्टीशन हुआ तो उस समय उन्होंने ये कहा कि पार्टीशन जब हो रहा है तो ये क्लियर कट होना चाहिए, इसमें एक भी व्यक्ति इधर नहीं होना चाहिए, एक रहना चाहिए और ना उधर होना चाहिए।
उधर।
इस तरह के अनुभव बताए कि जो लोग जिस तरह की तुष्टिकरण की जो राजनीति कर रहे थे उसमें उन्होंने बताया कि किस तरह से हम योगेंद्र नाथ मंडल को यहाँ पर ले सकते हैं, क्योंकि उनका जो एक्सपेरिमेंट एक्सपेक्ट उनका जो अपना अनुभव रहा दो साल में जो इंडिया भारत में जब वो थे तो उस समय उनका जो गठबंधन था, जब उनसे जो उनके साथ साझा विचार हुए, और लेकिन दो साल जब वो पाकिस्तान जब बना चले गए तो वहाँ उस समाज के साथ जो आज ये लोग कहते हैं जय भीम जय भीम वाला बात चलती है, तो उसको हम जो ये कभी नेचुरल नहीं है, क्योंकि एक दूसरे के खिलाफ है।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी, जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
अनुभव बता रहे हैं, इतिहास बता रहा है कि ये संभव नहीं है, क्योंकि ये यहाँ पर कौन फेल हो गया, जोगिंद्रनाथ मंडल हो गए।
जी। मंडल।
लेकिन बाबा साहब इसमें पूरी तरह से क्लियरिटी थी कि किस तरह से आगे बढ़ा जाए।
बिल्कुल। इसी के साथ एक कनेक्टिंग क्वेश्चन मैं आपसे पूछूं अगर, तो आज के समय में इन प्रेजेंट टाइम जो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी है वो बाबा साहब को अप्रोप्रिएट करने का पूरा प्रयास करती है, तो क्या ये समझा जाए कि बाबा साहब खुद भी कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी रखने वाले व्यक्ति थे या उनकी आइडियोलॉजी से कम्युनिस्ट लोग क्योंकि बहुत प्रभावित और उनको उन्होंने अप, एक अपनी तरफ का एक बिल्कुल कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी का आइडियल बना के वो समाज में उनको प्रे, प्रेजेंट कर रहे हैं?
देखिए, ये बाबा साहब के बारे में, क्योंकि भारत की अगर बात करें तो बाबा साहब का सबसे ज़्यादा अहित किसने किया? कम्युनिस्टों ने किया। बाबा साहब को पहला चुनाव किसने हराया? कम्युनिस्टों ने हराया।
बाबा साहब के साथ कंपटीशन किसका था? कम्युनिस्टों का था। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया बनी 1920 में।
हम्म।
बाबा साहब ने अपनी पार्टी बनी इंडियन इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी उन्नीस सौ छत्तीस में। तो कब बाबा साहब भी लेबर की पार्टी बना रहे, सीपीआई अपना लेबर, तो क्या है दोनों का बेस फॉर किसान मजदूर।
किसान।
दूसरा द सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आ गई कम्युनिस्टों के सामने बाबा साहब के आने से कि जब वो लेबर मेंबर बने वायसराय की काउंसिल में, लेबर मिनिस्टर हम कह सकते हैं, मेंबर उस समय लेबर मिनिस्टर, और बाबा साहब जब लेबर मिनिस्टर बने तो उनको इंचार्ज बनाया गया, दो डिपार्टमेंट और थे, इरिगेशन और इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, पावर।
हम्म हम्म। हम्म।
तो पावर का और इरिगेशन का भी मिनिस्टर है 1942 टू 1946।
ओके।
तो बाबा साहब ने उस समय जो काम किया वो बहुत महत्वपूर्ण इस देश के लिए काम है, जिससे हम ये भी कह सकते हैं कि उनका उस समय के जो काम है, जैसे लेबर एक्ट आया, मजदूर अधिनियम, तो मजदूरों के काम के घंटे आठ घंटे कितने, क्या उनके एनवायरनमेंट होना चाहिए, ये काम किसने किया है?
हम्म। बिल्कुल।
मैटरनिटी वुमेन के लिए लीव की बात की गई, तो ये अंबेडकर ने उस समय 1942 की बात कर रहा हूँ जब एक्ट आया।
तो ये अंबेडकर जी ने। ओ।
उसके बाद अगर डेवलपमेंट की बात करें तो हीराकुंड बाँध कब बना, अरे समझ में भाखड़ा नंगल बाँध कौन फाउंडर कर रहा है उस समय, कौन मिनिस्टर है? बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर। तो बाबा साहब अंबेडकर का जो काम है, जो कम्युनिस्ट अब क्या कर रहे हैं कि लेबर एक्ट भी हो लिया है, अब लीडर कौन बन रहा है किसान मजदूरों का? बाबा साहब बन रहे हैं।
बाबा।
कंपटीशन किसके साथ हो रहा है? सीपीआई के साथ। इसी को देखते हुए बाबा साहब को जो 1940 52 का जो इलेक्शन था वो हराया गया, कांग्रेस के साथ गठबंधन किया गया, कांग्रेस सीपीआई और इन सबने अपने कैंडिडेट को कह दिया कि हमारे सारे वोट इधर पड़ेंगे।
हम्म।
तो बाबा साहब के साथ, लेकिन आज जो जिस तरह से इन्वायरमेंट बन रहा है, और इस इन्वायरमेंट को मैं जो देख रहा हूँ, जब बना है ये दो हज़ार सोलह से हम इसको ज़्यादातर देख रहे हैं, नौ अप्रैल, नौ, नौ फरवरी, नौ फरवरी दो हज़ार सोलह जब जेएनयू में एक इंसिडेंट होता है, तो उस समय वो चीज, उससे पहले रोहिता रोहित वेमुला का एक हैदराबाद में एक इंसिडेंट हो चुका था।
हम्म। सोलह। हम्म जी। करेक्ट करेक्ट।
तो उस तरह से पहली बार जो अंबेडकर की जो फोटो हैं, पिक्चर्स हैं, चित्र हैं, वो लोगों के द्वारा उठाए गए।
हम्म।
और उससे पहले हम अगर जेएनयू के इतिहास में देखें, बाबा साहब का कोई भी सेलिब्रेशन नहीं हुआ, भाई साहब बाबा साहब पे कोई काम नहीं हुआ।
हम्म।
तो कम्युनिस्टों ने ये देखो बाबा साहब पे कितना लिखा है, अगर आप देखें, अगर ये बाबा साहब के उसके इनके साथ संबंध ये मानते, तो ये पूरी तरह से आज ये सुरक्षा कवच के रूप में बाबा साहब को सभी मंचों पर सारे अलग-अलग विचार के लोग सब एक जगह आ रहे हैं।
हम्म।
जबकि बाबा साहब के जो विचार हैं, किस पर लेके चलते हैं बाबा साहब?
बिल्कुल।
मॉरलिटी, बाबा साहब लेके चलते कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड, ठीक है।
बिल्कुल।
और बाबा साहब किसको लेके चल रहे हैं? कि प्रोटेक्ट भी करेंगे, कैसे करेंगे, ये चीज है नहीं। तो यहाँ किस तरह से, अब बाबा साहब कभी अपॉर्चुनिटी के गठबंधन में नहीं गए, तो यहाँ क्या है, हमें गठबंधन अपॉर्चुनिटी का मिल रहा है, तो उस तरह से तो कैसे बाबा साहब के फॉलोअर हो सकते हैं?
बिल्कुल। तो एक बेसिकली एक तरीके से एक अपना एक कवच और एक शील्ड बना के रखा है कि उनके नाम से हम आगे काम करते रहें, उनके नाम, उनके, उनके फ्लैग उठा के।
देखिए ये प्रो, प्रो, एक प्रोटेक्शन का एक कवच के रूप में बाबा साहब को वो लेके चल रहे हैं, क्योंकि उसमें क्या हो रहा है कि ये बाबा साहब का अब क्यों है, बाबा साहब क्यों अब बाबा साहब सुरक्षा कवच बनना है।
रख लेके करें। हम्म।
अगर आप ये भी देखें, पिछली सरकार सरकार ने अभी 2015 में जिन पांच तीर्थ जो बाबा साहब के नाम से बनाए, तो वो बाबा साहब पर जो काम हुआ और बाबा साहब को किस तरह से राष्ट्रीय लीडर के रूप में, राष्ट्रीय नेता के रूप में जो आए, बाबा साहब का जो थे लेकिन वो छुपा हुआ था, उसको उजागर किया और वो आज बाबा साहब के बारे में समाज का हर वर्ग जानता है कि उन्होंने इस देश के लिए, इस समाज के लिए क्या किया, इस देश की अर्थव्यवस्था के लिए क्या किया, इसकी देश की सामाजिक व्यवस्था के लिए क्या कहा, क्या किया, इस देश की कानून व्यवस्था के लिए क्या किया, इस देश के विकास के लिए क्या किया, इस देश की यूनिटी के लिए क्या किया।
हम्म। हम्म, जी। जी।
तो बाबा साहब के विचार आपको ये सारे दिखेंगे।
भाई साहब, एक थ्योरी जो उन्होंने बहुत सिरे से खारिज की थी, बाबा साहब ने कहा था वो आर्यन इन्वेजन थ्योरी, जो आजकल बहुत फैंसी लगती है सुनने में और जेनजी और आज की करंट जनरेशन में बहुत पॉपुलर भी है कि भाई आर्यंस ने तो इन्वेड करा है यहाँ पे, वो यहाँ के नेटिव थोड़ी थे। और ये आज की जनरेशन बोल रही है, जो वो व्यक्ति बाबा साहब जिन्होंने इस, इस थ्योरी को सिरे से खारिज करा और इतने पढ़े लिखे, इतने वेल रेड आदमी ने इसको खारिज करा, डेफिनेटली कुछ ना कुछ उनके कारण रहे होंगे इसको खारिज करने के लिए। तो क्या, क्यों नहीं मानते थे वो इसमें?
देखिए, उस समय जो थ्योरी, मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि आर्यन इन्वेडेड थ्योरी दी कैसे गई। तो अगर आप इस इतिहास में लौटते हैं तो ब्रिटिशर ने जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने रूल अपने हाथ में ले लिया अठारह सत्रह सौ और बैटल ऑफ प्लासी के बाद, ठीक है, और सत्रह सौ चौरासी में एक एशियाटिक सोसाइटी बनाई।
जी।
तो एशियाटिक सोसाइटी जो थी वो ब्रिटिशर की जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के जो अकेडमिशियन थे, प्रोफेसर थे, उनकी थी, और वो उन्हें यहाँ रूल करना था। तो इंडियन लिटरेचर की स्टडी वो कर रहे थे और इंडियन कल्चर, इंडियन जो ट्रेडिशन, इन सब का अध्ययन करके वो यहाँ रूल करना चाह रहे थे।
जी।
तो यहाँ पर उन्होंने जो स्टडी की अपनी तरह से इंटरप्रिटेशन की उस लिटरेचर की, वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में वो लिटरेचर आए, और उन्होंने अपने इंटरेस्ट में ये थ्योरी क्रिएट कर दी कि हाँ बाहर से आए थे आर्य लोग और वो बाहर से, तो उसी समय के कुछ लोग थे, राजा राम मोहन राय जैसे लोग, तो उन्होंने उसे एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ हम बाहर से आए थे, आर्य लोग बाहर से आए थे।
हम्म। हम्म। ओके। जी।
इसी तरह से गलती बाल गंगाधर तिलक जी ने भी कर ली, तो उन्होंने भी इसको मान लिया, लेकिन बाबा साहब ने इसको पूरी तरह से खारिज कर दिया और उन्होंने एविडेंस दिए कि आर्यंस बाहर से नहीं आए, वो सभी यहीं के लोग थे।
नहीं है।
और उन्होंने अपने जो स्टडी दी, एंथ्रोपोलॉजिकल स्टडी स्टडी से, जो भी साइंटिफिक जो अप्रोचेज है, जो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है, सभी तरह से उन्होंने अपने बात को बताने की कोशिश की और उस विचार को खारिज किया।
हम्म। जी। इसके साथ एक और जो थॉट प्रोसेस उनका मुझे बहुत ही इंट्रीग करता है या मुझे बहुत आकर्षित करता है, शायद कई लोग बहुत कंट्रोवर्शियल टॉपिक है ऐसे, पार्टीशन को लेके भी उनके विचार बहुत क्लियर कट थे। वो कभी ये नहीं थे कि आ, कि क्या हुआ, क्यों, जो हो रहा है हो रहा है, उसके पीछे अब करना है बंटवारा तो प्रॉपर तरीके से करिए। ये बहुत कंट्रोवर्शियल थॉट था, आज के समय में इसको बहुत कंट्रोवर्शियली देखा जाता है, बट मुझे आपका उस पर क्या विचार है भाई साहब, क्यों ऐसे थॉट प्रोसेस या क्या लॉजिक था उनका इसके पीछे?
देख देखिए, इसके पीछे लॉजिक ये है कि जब आ, कोई समस्या नहीं रहेगी, एक चीज़ तो हमने यहाँ बीमारी आदि है, आधा क्योर कर रहे हैं हम लोग।
हम्म। हम्म हम्म।
बाबा साहब क्या कर रहे थे, पूरा क्योर करना चाह रहे थे, पूरी तरह से जड़ से, यानी पूरी तरह से कर रहे हैं तो पूरी तरह से आप हो जाइए।
प्योर। हम्म।
सेपरेशन जब हो रहा है तो क्लियर कट होना चाहिए। तो उनके पीछे उनके आर्ग्यूमेंट है, क्योंकि आर्ग्यूमेंट जब वो दे रहे हैं तो मैंने पहले ही बताया है कि बाबा साहब जो अपना भी हिस्टोरिकल आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं, उसके कॉन्टेम्प्रेरी भी देंगे, रेफरेंसेस भी वो देते हैं, तो बहुत सारे उसके पीछे कारण हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जब आप उसको पढ़ेंगे, पार्टीशन को जब आप पढ़ेंगे, बाबा साहब के जो विचार हैं उसमें आपको दिखेंगे।
जी। इनफैक्ट अगर मैं थोड़ा आपके साथ विचार एक साझा करूँ अपना, मैं उनकी ही एक पुस्तक पढ़ रही थी जहाँ उन्होंने लिखा था कि ये समझने की आवश्यकता है कि भारत का विभाजन हो क्यों रहा है, एक दूसरा देश बनने को जा रहा है जो कि धर्म के, के धर्म उसका आधार रहेगा, उसको वो धर्म जो है एक पर्टिकुलर वो उस राष्ट्र की नींव रखेगा। तो जब डिवीजन ही रिलीजन के बेसिस पे हो रहा है तो why not जो उस रिलीजन के फॉलोअर्स हैं पर्टिकुलर वो सब जाए फिर वहां पे।
हाँ,
तो उनके बहुत ही लॉजिकल मेरे को लगता है रीजंस रहे।
मैं उसी बात को कह रहा हूँ, आप जो कह रहे हैं ये सब लॉजिक हैं।
बिल्कुल
बाबा साहब जो कह रहे थे इसी वजह से क्लियर कट कर रहे थे, क्योंकि वहाँ पूरा वो धार्मिक राज्य है तो अब यहाँ रहने की क्या जरूरत है, तो वहाँ जाइए, नहीं तो फिर यहाँ प्रॉब्लम रहेगी।
जी। करता है, करेक्ट,
तो इस तरह से जो गांधी जी ने जो किया उससे बाबा साहब कभी सहमत नहीं थे, तो उसे हम देखते हैं।
बिल्कुल। हम्म। नहीं, एक आखिरी सवाल मैं आपसे पूछूंगी अपना ये एपिसोड रैप करने से पहले कि बौद्ध धर्म ही क्यों, उन्होंने क्रिश्चियनिटी या इस्लाम को क्यों नहीं अपनाया, बौद्ध धर्म ही की क्यों अपनाया?
देखिए, बाबा साहब पूर्णतः भारतीय थे और उनका विश्वास था नेशनल यूनिटी में, राष्ट्रीय एकता में। और बाबा साहब जब कहते हैं कि मैं कैसे भारत एक राष्ट्र बनेगा, जब प्रत्येक व्यक्ति में ये फीलिंग आ जाए कि I am the first and last Indian, मैं पहले और अंत में भारतीय हूँ, तो बाबा साहब भारतीय थे, तो इसलिए उनका जो विश्वास था वो क्रिश्चियनिटी और इस्लाम में तो हो नहीं सकता था, क्योंकि वो कैसे मूलतः क्या थे, राष्ट्रवादी थे और वो उसमें बिलीव करते थे, इसलिए उन्होंने सभी धर्मों को सुना, देखा और उसमें जब क्रिश्चियनिटी आए या इस्लाम आया, उनकी बुराइयां इतनी थी जो बाबा साहब को इस्लाम में और क्रिश्चियनिटी में बहुत सारे लोग आए, उन्हें लालच दिया गया, प्रलोभन भी दिया गया, लेकिन बाबा साहब नहीं गए।
जी बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म।
बाबा साहब को कौन सा, उन्होंने कहा कि जो धर्म तार्किकता के आधार पर, समानता, बंधुत्वता के आधार पर रहे, देश को एकजुट रहे, मैं सब पूरे देश की उसकी व्यवस्था समाज में विश्वास करता हूँ, ऐसे धर्म को उन्होंने चुना और वो भारतीय मूल का जो धर्म है बुद्ध धर्म को उन्होंने अपनाया, भारतीयता उनमें बनी रही, वो किसी से अलग नहीं हुए।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो इसीलिए उनका जो समाज है, बड़े दिमाग से उन्होंने इस विचार को चुना, बुद्ध धर्म को चुना, क्योंकि कहीं दूसरी तरफ चले जाते तो फिर कुछ एक आशंका रहती है, तो उस आशंका को भी लोगों की जो बन रही थी, लोग जो प्रलोभन दे रहे थे, जो डिवाइड एंड रूल की सोच भी रहे थे, तो बाबा साहब ने वहीं उसको विराम दिया, विराम दिया।
बिल्कुल। जी। हम्म हम्म। जी जी जी। वहीं पे फुल बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी जी,
बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब, आपने इतना हमारे साथ बाबा साहब को जानने में हमें मदद करी है, उनको इतने करीब से हम जान पाए। मुझे नहीं लगता शायद हमारे व्यूअर्स या मुझे भी इतनी सारी बातें पता थी उनके बारे में। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद।
धन्यवाद जी, नमस्कार।